हेलो फ्रेंड्स, आज आपको एक चीज़ बताते हैं, जो स्टीम कंजप्शन होता है उसका कैलकुलेशन। बहुत डिमांड आ रही थी कि स्टीम कंजप्शन जो स्टीम ब्लीडिंग डायग्राम होता है वो कैसे क्या होता है। तो अभी नोट्स अपने उठाए, जो पुराना था उसी से ही एक बार करके हमने देखा और आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। देखिए ये बॉडी है, सबसे पहला जो है ये सेमी केसनर है, ठीक। वेपर सेल हुआ, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और बाद में कंडेंस हो जाता है, ठीक। यहाँ तक में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सबसे पहले क्या है, जो टरबाइन से, जो बैक प्रेशर टरबाइन है उससे जो एग्जॉस्ट निकलता है तो उसका एक सर्टेन टेम्परेचर होता है और प्रेशर होता है। टेम्परेचर 120 से 125 तक आके एंट्री करती है, जिसको हम लाइव स्टीम बोलते हैं, जो सबसे पहले सेमी केसनर में लगता है। इस सेमी केसनर से दो चीज़ें अटैच होती है, एक है डीसीएच जो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हीटर पे आता है, और सीजेएस जो लिखा हुआ है क्लियर जूस हीटर, ठीक है। 120 से 125 एंटर हुआ, इसमें 115 का टेम्परेचर निकाल के सेकंड बॉडी में आया। सेकंड बॉडी से जो जुड़े होंगे पैन होगा, सल्फाइडेड जूस हीटर होगा, दो चीज़ें यहाँ से है। इसके वेपर से वहाँ पर जो ज़रूरत होती है वहाँ पर लगाते हैं, पैन पे लगाएंगे। फिर यहाँ से 90 डिग्री का टेम्परेचर निकल के थर्ड पर आएगा, जिससे रा जूस हीटर होता है वो कनेक्ट है। और ये पांचवी बॉडी, जो चौथी बॉडी है ये छोड़ दिया, उसके बाद में ये कंडेंस जो 90 का निकला 85 पर आया, फोर्थ बॉडी 65 पे कंडेंस हुआ। इतनी चीज़ यदि समझ में आ गई हो तो इसके आगे बढ़ते हैं। यहीं से ही सब, ये देखिए हम फोर्थ में लिखा हुआ हमने एक्स एक वैल्यू लिखा हुआ है, ये भी आपको बाद में समझ आएगा जिस समय हम कैलकुलेशन करेंगे तब, ठीक है। इसको अभी आप इतना देखिए। सबसे पहले आपको ये किए देखेंगे राजूस हीटर के पहले इनलेट और आउटलेट टेम्परेचर पैंतीस बहत्तर inlet outlet, sulphided juice heater बहत्तर से पंचानवे, पंचानवे से एक सौ दस D C H, clear juice एक सौ दो से एक सौ दस। अब आपको इसमें सबसे पहले जो है स्टीम टेबल उठानी पड़ेगी, ठीक। स्टीम टेबल आती है, बुक जैसा होगा एक बुकलेट सा, उसमें सर्टेन टेम्परेचर पे लेटेंट हीट आप देखेंगे जो हमने अभी देख के रखा हुआ है, 125 डिग्री पर 522 किलो कैलोरी पर केजी, 115 पर और 90 पर, 115, 90 और 125। ठीक, ये तीन हमने इसलिए लिया, 125, 15, 90, 125, 115, 90। ठीक, और specific heat of juice point nine kilo calorie पर केजी डिग्री सेंटीग्रेड ये है। अब हम एज्यूम करते हैं, क्योंकि अपने पास में और डाटा अपने हिसाब से आप निकाल लीजिएगा। हमने जो हमारे पास में लिखा होता था ज़्यादा कैलकुलेट ना करके, इसीलिए हमने 6000 टीसीडी का प्लांट अपने पास में कैलकुलेशन थी। आप अपने यहाँ का प्लांट की कैपेसिटी लेके उसके बाद इसी से ही कैलकुलेट करके देखें तो 6000 टीसीडी बोला ढाई सौ T C H. Mix juice percent cane हमने 110 लिया है, 110, 115, 118 तक मैक्सिमम होता है। 110 के हिसाब से हमने कैलकुलेट किया हुआ है। इससे आप सबसे पहले निकालें क्वांटिटी ऑफ जूस, इतना टी सी एच मल्टीप्लाइड बाई इतना 375 टन पर आवर जूस जाता है। ठीक, जूस की क्वांटिटी आपने निकाल लिया। एक चीज़ ये भी है, आप और अच्छा ये चीज़ यहाँ एक और चीज़ देखिए समझ में आई, जैसे कि कितने का जैसे प्लांट है और इतने पे आप चला रहे हैं तो कोई पूछ रहा है जूस का फ्लो कितना जाएगा, तो जितना मिक्स जूस परसेंट केन हो बस केवल मल्टीप्लाई कर दिए, इतने टन पर आवर जूस जाएगा। ठीक है, चलिए अब और आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जो रॉ जूस हीटर, इसको मानिए एक्स वन, क्योंकि फोर्थ बाद में देखिए हमने एक्स माना हुआ था, अभी उसको भूल जाइए। एक्स वन से स्टार्ट करिए। Steam requirement M C delta T by lambda, ये फार्मूला आप याद करिए। लेमडा जो होता है लेटेंट हीट, डेल्टा टी होता है टेम्परेचर डिफरेंस, एम है क्वांटिटी ऑफ जूस, एम कोई मास होगा, यहाँ जूस की है तो क्वांटिटी ऑफ जूस हो जाएगा, सी होता है स्पेसिफिक हीट ऑफ जूस। इन सब की वैल्यू देखिए आपको हमने पीछे सब बताया हुआ। 275 हो गया एम की वैल्यू, पॉइंट नाइन हो गया सी की वैल्यू, डेल्टा टी जो हमने इनलेट आउट आउटलेट टेम्परेचर आपको बताया बहत्तर, पैंतीस से बहत्तर गया तो पैंतीस, ये बहत्तर माइनस पैंतीस दोनों का डिफरेंस आ जाएगा। और स्टीम टेबल से आपने लेटेंट हीट की वैल्यू देख के रखी हुई है 545, ठीक, सोलह दशमलव अस्सी टन पर आवर आ गया।
क्लियर हो गया। अब आते हैं उसके बाद जो बॉडी थी थर्ड वाली बॉडी, उसमें दो चीज़ें जुड़ी हुई थी, आपने देखा था एस जे एच और पैन। ठीक है, सबसे पहले आप एस जे एच को देखिए, sulphidated juice heater, same formula M C delta T by lambda, M की वैल्यू सेम, सी की वैल्यू सेम, डेल्टा टी आपको हमने बताया 72 से 95 गया तो T two minus T one, this is the difference delta T, तो पंचानवे माइनस बहत्तर अपान लेटेंट हीट 529, दस दशमलव छिहत्तर। क्लियर हो गया। अब जब आती है बारी हमारे पैन की, तो पैन में थोड़ा सा और कैलकुलेशन, हमने कल के वीडियो में आपको इसीलिए थोड़ा सा थंब रूल बताया था सबसे पहले, अभी उसका आगे यूज देखेंगे। Q quantity of mesquite ton per hour, K mesquite factor होता है, एम होता है ऑपरेशन फैक्टर जो कि ए के लिए बैच टाइप जो होता है 1.5, कंटिन्यूस के लिए 1.2, यदि A type B type C type के लिए 0.275, ये आप फैक्टर होते हैं। ठीक, ये गिवन होता है, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आपको वेपर रिक्वायरमेंट आपको निकालना है, तो अब चलते हैं, ये देखिए यहाँ पर 28 से 30 परसेंट ऑन केन हमने बताया था ए के लिए, ठीक, 30% ले लिया, 75 टन पर आवर, ये मैस्किट की क्वांटिटी हुई है। बी के लिए 10 से 12 परसेंट ऑन केन 12 ले लिया, 6 से 8 लिखा है, लोग 5 से 6 करते हैं, 5 से 7 करते हैं, तो हमने 6 से हिसाब से कैलकुलेट करके इतने टन पर आवर जो पिछले वीडियो में बताया था, देखिए यहाँ यूज हुआ जो थंब रूल वाला होता है यहाँ पे, इसीलिए सबसे पहले हमने आपको थंब रूल बताया था। अब आपको क्वांटिटी मिल गई, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, वेपर रिक्वायरमेंट ए बी सी आपको मालूम था, क्यू के एम ये फार्मूला बी के लिए सी के लिए, क्यू कितना है 75, 75। ए के लिए हमने आपको कितना बताया था, ये देखिए 1.5, ओके 1.5। 0.275 कहाँ से आया, एम 0.275 किससे होगा, ये देखिए ए टाइप 0.275, ठीक। टोटल वैल्यू सबकी गिवन हो गई, ए निकल गया। बी के लिए कितना है 30, देखिए ऊपर 1.2 क्यों, क्योंकि हमने कंटिन्यूस के लिए कितना दिया था 1.2।
बी टाइप के लिए ऑपरेशनल फैक्टर कितना हुआ, पॉइंट थ्री, ठीक। टोटल वैल्यू आपको सबको मालूम है, आपने कर दिया। तीनों को आप जोड़ देंगे, ये वैल्यू किसकी आ जाएगी, एक्स थ्री, ठीक। इस बॉडी का काम खत्म, अगली बॉडी पर चलते हैं। एक्स फोर का कैलकुलेशन करें। एक्स फोर के कैलकुलेशन के लिए वही चीज़, क्लियर जूस हीटर है उसमें लगा हुआ, M C delta T by lambda, M same वही, सी सेम, केवल डिफरेंस कितना, डेल्टा टी, एक सौ दस माइनस एक सौ दो, T two minus T one. Lambda कितना, लेटेंट हीट आपने स्टीम टेबल से पहले निकाल के रखा हुआ पाँच सौ बाईस, ठीक, three point seven five, X, X four हो गया। अब सबसे फर्स्ट बॉडी पर क्या क्या है, एक क्लियर जूस था, दूसरा क्या था, D C H, M C delta T. कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रही, यहाँ तक बिल्कुल समझ में आ गया होगा आप लोग को। एम की वैल्यू वही same, C point nine delta two एक सौ दो से पंचानवे, लेटेंट हीट पाँच सौ बाईस, three point three one, okay. अब बारी आती है, अब आप निकालिए टोटल इवेपोरेशन रेट। फार्मूला देखिए, वन माइनस बी एक्स जो लिखा है ब्रिक्स है, शॉर्ट फॉर्म लिख दिया B X, Brix of clear juice, Brix of syrup, इसको डिवाइड में bracket close multiplied by quantity वही जूस की, ठीक, दो सौ पचहत्तर। तेरह होता है ब्रिक्स ऑफ क्लियर जूस, साठ का सिरप बनता है, साठ का सिरप। टोटल इवेपोरेशन रेट दो सौ पंद्रह दशमलव चार एक टन पर आवर, ठीक, क्लियर। अब आते हैं मेन पर आइए। फोर्थ बॉडी में हमने अपने आप लिख दिया था क्या, एक्स, उसमें कुछ नहीं था ना, इसीलिए हमने कहा ये बाद में आपको पता लगेगा। एक्स जब थर्ड बॉडी में एंटर किया तो एक्स प्लस उससे क्या लगा था, राजूस, राजूस आपने एक्स वन लिया है, एक्स प्लस एक्स वन हो गया। सेकेंड बॉडी में X plus X one enter हुआ, अब ये बैक चल रहा है, इसको समझिएगा। तो एक्स प्लस एक्स वन ये एंटर हुआ, उसमें क्या क्या चीज़ लगा हुआ था, एक्स टू और एक्स थ्री, ये आपने वैल्यू निकाली ना, एक पेन का निकाला हुआ, एक सल्फाइटेड का निकाला हुआ है, ठीक। अब ये टोटल चीज़ एंटर कहाँ करेगी, ये टोटल चीज़ फर्स्ट बॉडी में। फर्स्ट बॉडी से क्या लगा हुआ था, एक लगा हुआ था आपका क्लियर जूस, दूसरा डी सी एच, उसने आपको एक्स फोर एक्स फाइव। ये क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? आप जब बैक में जाएंगे तो आप खुद ही देख लेंगे, पूरी चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। फोर्थ, थर्ड, सेकेंड और फर्स्ट, ठीक। अब टोटल को आप जोड़ लीजिए जितना ये है, चार बार एक्स हो गया plus three times X one plus two times X two plus two times X three plus X four plus X five. Total ये किसके बराबर होगा, जो आपने ये अभी ये टोटल इवेपोरेशन रेट, ठीक। अब इसमें देखिएगा ये टोटल चीज़ equal to total evaporation rate. अब आपको एक्स वन मालूम है, एक्स टू मालूम है, एक्स थ्री मालूम है, एक्स फोर मालूम है, एक्स फाइव मालूम है, लेकिन एक्स नहीं मालूम, इसीलिए हमने एक्स को वहाँ पहले ही छोड़ रखा था। ये देखिए सबका कैलकुलेट कर दिया, दो सौ पंद्रह दशमलव चार एक के बराबर कर दिया फोर इसको, एक्स बराबर नियर अबाउट दस टन पर आवर आ गया, ठीक। अब देखिए फोर्थ बॉडी को आपने एक्स माना था, ये टेन हो गया, छब्बीस दशमलव आठ, थर्ड वाला पचासी दशमलव, लास्ट कितना आया जो फर्स्ट वाली बॉडी अपनी बानवे दशमलव सत्तासी, ये फाइनल आया, ठीक। बिल्कुल समझ में आ गया ना। ना तो इसको फिर से एक बार आपको बताएं, यदि ये चीज़ ना क्लियर हुआ हो तो देख लीजिए, एक्स जो हमने लास्ट बॉडी माना हुआ था वहाँ पर देखिए कुछ नहीं लिखा हुआ ना, उससे कुछ अटैच भी नहीं किया, ठीक है। फोर्थ एक्स एंट्री किया, उससे केवल एक ही चीज़ अटैच है, राजूस एक्स वन हो गया। अब एक्स प्लस एक्स वन जो आएगा वो सेकेंड वाले में चला जाएगा, तो एक्स प्लस एक्स वन को ऐसे लिख दीजिए, उसमें दो चीज़ें जुड़ी हुई हैं, एक्स टू और एक्स थ्री। अब ये जो चारों चीज़ आई सेकंड वाली को यहाँ ऐसे सीधे एज इट इज उतार दीजिए। फर्स्ट बॉडी में दो चीज़ें हैं, क्लियर जूस और D C H, X four X five, clear. Total आ गया ninety two point eight seven. अब आता है स्टीम परसेंट, जो हमारा फाइनल मोटो है, स्टीम परसेंट केन कैलकुलेशन का, तो ninety two point eight seven और टी सी एच कितना था, कितने का प्लांट, ढाई सौ का, मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, सैंतीस दशमलव चौदह परसेंट ऑन केन।
इतनी स्टीम लगनी चाहिए। इसमें देखिए तीन, दो, दो तीन चीज़ें नहीं इंक्लूड हैं। जैसे हम स्टीम से वॉशिंग करते हैं, क्वेरिंग करते हैं, ठीक है, तो ये सब इसमें ऐड हो जाएगा। लेकिन जो आपको कैलकुलेशन होगी ये आपके इस प्रकार होगा। आप अपने यहाँ से स्टीम ब्लीडिंग डायग्राम का कैसे क्या होता है, कहाँ कहाँ क्या चीज़ लगी हुई है, सेम फार्मूला आप यूज करें। टोटल आपको एग्जैक्ट steamcalculation करके जितना आपका कंज्यूम हो रहा है स्टीम उतना निकल के आ जाएगा। ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इसको बारीकी से और लास्ट तक देखेंगे तभी समझ में आएगा। ठीक, आशा करते हैं सभी लोग को समझ में आ गया होगा। और कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, उस डाउट को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करें। अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें जिससे वो भी ऐड हों और जो चीज़ बताया जाता है उसका बेनिफिट मिल सके। Thank you.